Hello friends, I am Mital Patel, welcome back to my channel. तो आज हम विज़िट करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत जगह जो स्विट्ज़रलैंड का एक ऐसा जाना माना जगह है जिसको बोला जाता है टॉप ऑफ स्विस ट्रेडिशन। तो ये जो जगह है वो काफ़ी खूबसूरत है। अगर आप इसे दूर से देखें तो ऐसा लगता है कि ये एकदम ही मतलब स्वर्ग तक जाने की कोई सीढ़ी वीढ़ी हो, क्योंकि इतना ज़्यादा सुंदर है। और यहाँ पे जो व्यूज़ मिलते हैं वो बहुत ही ज़्यादा एकदम ओवरवेलमिंग है और बहुत ज़्यादा नज़ारों के साथ साथ आपको बहुत एक्सप्लोर करने का मौका भी मिलता है। और ये जो जगह है वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा हाइकिंग ट्रेल्स है, तो जो लोग एकदम आउटडोर एंथुजियास्टिक है उनके लिए ये जगह परफेक्ट है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ट्रेल्स है और हर ट्रेल बहुत ही यूनिक है और बहुत ज़्यादा अलग-अलग स्विस आल्प्स यहाँ से दिखते हैं। तो आप हर ट्रेल को एक्सप्लोर करते करते अलग-अलग स्विस आल्प्स के नज़ारे देख सकते हैं। तो फिर चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा सफ़र, जो कि है शिनिक प्लेटे। शिनिक प्लेटे पहुंचने के लिए सबसे पहले आपको पहुंचना पड़ेगा विंडर्सवील, और विंडर्सवील के स्टेशन के पास आपको दिखाई पड़ेगा शिनिक प्लेटे का ट्रेन स्टेशन। यहाँ से आप ट्रेन पकड़ सकते हैं जो आपको शिनिक प्लेटे तक ले जाएगा। यहाँ पे बहुत ही सुंदर तरीके से सब सजाया गया है, जो टॉप ऑफ स्विस ट्रेडिशन को बहुत ही अच्छे से दर्शाता है। यहाँ पे आपको एक काव दिखाई पड़ेगा जो कि उसका नाम है लिली, और उसके साथ साथ बहुत ही सारे प्रमोशनल चीज़ें जोड़ी गई है, जैसे कि लिली द काउ का कुछ ट्रेजर हंट है जो बच्चों के लिए रखा गया है। तो ये सब चीज़ें आप उनकी ऑनलाइन वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। स्टेशन के पास आपको बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव चीज़ें दिखेगी, जैसे कि वहाँ पे आपको पूरा शेड्यूल, उसके साथ साथ क्या रेट्स है ट्रेन के, एंड वहाँ पे रेस्टोरेंट पे क्या खाना है एंड ऑल सब कुछ दिखाई पड़ेगा। शिनिक प्लेटे की ट्रेन बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और बहुत ही ज़्यादा ट्रेडिशनल है। यहाँ का जो हिस्टोरिक रेलवे है जो कि विंडर्सवील से होके शिनिक प्लेटे तक पहुँचाता है, वो 125 साल से चल रहा है। सबसे पहली बार वो समर 1893 में ओपन हुआ था। ये पुराना स्टीम लोकोमोटिव इंजन जो कि आजकल की इलेक्ट्रिक ट्रेन से रिप्लेस कर दिया गया है, और ये जो नई ट्रेन लाइन है वो 100 साल से ज़्यादा चल रही है। और इसके अंदर जब आप देखोगे तो आपको बहुत ही सुंदर सा वुडन कैरेज दिखाई पड़ेगा, और जब आप इस ट्रेन के अंदर बैठते हो तो ऐसा लगता है कि आप सच में पुराने टाइम में वापस चले गए हैं। यहाँ पे इतना सुंदर तरीके से पूरे ट्रेन को एक ऑथेंटिक टच दिया गया है, जो बहुत ही हिस्टोरिक दिखाई पड़ता है। यहाँ पे ट्रेन के अंदर जो carriages है, उसके अंदर जो विंडोज़ है, वो आप कम्प्लीटली ओपन कर सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा मुझे because वहाँ से आपको बहुत ही बेहतरीन नज़ारे दिखाई पड़ते हैं पूरे ट्रेन जर्नी के अंदर। ये 52 मिनट और 7 kilometre का जर्नी है, जो एकदम बहुत ही ज़्यादा स्टनिंग है और वो उसका जो एसेंड है वो बहुत ही स्लो है और बहुत ही एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम मिलता है पूरी सीनरी को एंजॉय करने के लिए। अगर आप ये ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो आप अपना जो टिकट है उसके साथ साथ अपनी सीट भी रिज़र्व कर सकते हैं। यहाँ से आपको डेफिनेटली जो फेमस तीन माउंटेन्स है स्विट्ज़रलैंड के वो तो आपको दिखाई ही पड़ेंगे, बट उसके साथ साथ आपको स्विस आल्प्स देखने मिल जाएंगे। यहाँ पे सबसे बेस्ट चीज़ जो है वो है यहाँ का Alpine Garden. तो बेसिकली जो माउंटेन्स होते हैं उनको आल्प्स बोलते हैं और वहाँ पे जो भी प्लांटेशंस, फ्लावर्स या ऐसा कुछ भी जो भी वहाँ पे ग्रो होता है उसको अल्पाइन स्पीसीज़ बोलते हैं। तो यहाँ पे एक Alpine Garden है जिसके अंदर बहुत सारे अलग-अलग बॉटनिकल फ्लावर्स और प्लांट्स है। यहाँ पे बहुत ही अच्छे से उनका गार्डन बना के उनको बहुत अच्छे से दिखाया गया है और उसको अल्पाइन फ्लावर ट्रेल बोलते हैं। तो जब आप वहाँ पे पहुँच जाए तो आप अल्पाइन फ्लावर ट्रेल को फॉलो कर सकते हैं और आपको बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल अल्पाइन फ्लावर्स और सब चीज़ें देखने मिलेगी। दूसरा यहाँ पे है पैनोरामा ट्रेल। तो जो पैनोरामा ट्रेल है वहाँ से आपको बहुत ही ज़्यादा लैंडस्केप्ड व्यू स्विस आल्प्स का दिखाई पड़ेगा और वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सुंदर एडलविस का एक फ्रेम बनाया गया है जहाँ से, से आप अपना सुंदर फ़ोटो खींच सकते हैं और ये जो सीनरी है वो बहुत ही माइंड ब्लोइंग है। तो आप पैनोरामा ट्रेल से अपना फ़ोटो फ्रेम से फ़ोटो खींचना यहाँ पे बिल्कुल ना भूलें। यहाँ का जो बॉटनिकल Alpine Garden है उसके अंदर 650 स्पीसीज ऑफ अल्पाइन फ्लावर्स है, including the most famous and protected Edelweiss. जिनको पता नहीं है कि एडलविस क्या फ्लावर है उनको मैं बता दूं कि जो एडलविस है वो सबसे ज़्यादा ब्यूटी प्रोडक्ट्स में और कुछ कुछ मेडिसिन्स और फर्मेंटेशन के लिए यूज़ किया जाता है, बट उसका मोस्ट ऑफ दी जो यूज़ है वो है ब्यूटी प्रोडक्ट्स। मोस्टली अच्छे अच्छे ब्रांड्स और ब्यूटी प्रोडक्ट्स के अंदर एडलविस यूज़ होता है।
रियली क्यूट फ्लावर और वो यहाँ पे स्विट्ज़रलैंड के अंदर प्रोटेक्टेड है तो you can not pluck the Edelweiss. और बहुत ही अच्छा वाइट कलर का और एक वेलवेटी टच जैसा ये फ्लावर होता है और बहुत ही ज़्यादा सुंदर तरीके से ये आपको बॉटनिकल गार्डन में दिखाई पड़ेगा और बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट लाइक उसके जो भी अलग अलग तरीके के एडलविस है वो भी आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर आप यहाँ पे फ्लावर ट्रेल देखने के लिए आ रहे हैं तो June to August would be the best time to come here. अगर आप जून से अगस्त के अंदर अंदर आते हो तो आपको बहुत ही अच्छे से ब्लूम्ड फ्लावर्स देखने को मिलेंगे। अगर आप थोड़ा अर्ली या थोड़ा लेट जाओगे तो ऐसा हो सकता है कि उनका सीज़न चला गया हो और वो फ्लावर आपको उतना अच्छे से दिखाई ना पड़े। सबसे बेस्ट चीज़ मुझे यहाँ की ये लगी कि यहाँ पे अल्पहॉर्न प्लेयर्स रखे जाते हैं। तो जैसे हर ट्रेन जैसे पहुँच जाती है स्टेशन पे Schynige Platte के वहाँ, तो जो अल्पहॉर्न प्लेयर्स है वो अपना ब्यूटीफुल अल्पहॉर्न बजाना चालू कर देते हैं और इतना सुंदर ऐसे सुनाई पड़ता है वो। Basically it is an traditional instrument in Switzerland जो फोर मीटर लॉन्ग होता है और एक वुडन नेचुरल हॉर्न होता है जिसको आप uh, बजा सकते हैं और उसमें से बहुत ही एकदम म्यूज़िकल वॉइस आता है। तो ये है वो वॉइस जो आपको इसके बाद सुनाई पड़ेगा। अब बात करते हैं कि अगर all over Schynige Platte visit करना है तो what would be the best time to visit it. तो summer season is the best time, would be the end of May to mid of October, आप इसे विज़िट कर सकते हैं। और बेस्ट टाइम अगर आपको फ्लावर्स भी देखने हैं तो जून से अगस्त में विज़िट कर सकते हैं आप। Schynige Platte जो है वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर जगह है स्विट्ज़रलैंड का और जो हाइक करना चाहते हैं उनके लिए सबसे बेस्ट जगह है, क्योंकि the best hike in Switzerland जो मैं बता सकती हूँ वो है Schynige Platte. वो इतना हार्ड भी नहीं है तो आप बहुत अच्छे से कर पाएंगे इसको।
और बहुत ही ज़्यादा सुंदर सुंदर पैनोरामा ट्रेल्स आपको देखने मिलेंगे, जो आई थिंक किसी दूसरे हाइक में इतना अच्छे से नहीं मिल सकेगा आपको। यहाँ पे विज़िट करने के लिए वेदर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ रहेगा, बिकॉज़ अगर वेदर अच्छा है तो आप बहुत अच्छे से पूरा व्यू देख सकेंगे। The most important in this whole trip is weather, क्योंकि अगर वेदर अच्छा नहीं हुआ, क्लाउडी या रेनी हुआ, तो आप इस व्यू को बिल्कुल एंजॉय नहीं कर पाएंगे और ये एकदम अलग ही दिखाई पड़ेगा। जैसा ये सनी वेदर में दिखाई पड़ता है, इतना क्लियरली सब चीज़ें दिखती है, वैसा आपके साथ कोई डिफरेंट एक्सपीरियंस रह सकता है। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इसे सिर्फ सनी वेदर में विज़िट कीजिए। यहाँ पे स्विस काउबेल्स भी देखने मिलेंगे, जो कि ओवर द टाइम जो डिफरेंट डिफरेंट ऑफ बेल्स मतलब यूज़ किए जाते थे वो यहाँ पे लगाए गए हैं। और हर काउबेल के ऊपर लिखा गया है कि वो कौन से ईयर में यूज़ होता था। एंड डिफरेंट डिफरेंट ईयर्स के जो काउबेल्स हैं उनके वॉइसेस भी काफ़ी डिफरेंट है और बहुत ही यूनिक और बहुत ही मेस्मराइजिंग है। तो अगर आप पैनोरामा ट्रेल कर रहे हैं तो बीच में आपको ये काउबेल वाला जो पोर्शन है वो भी देखने को मिलेगा और डेफिनेटली इट्स वर्थ विजिटिंग। यहाँ पे आपको देखने में मिल रहे हैं ये जो एडलविस है, जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और यहाँ पे बहुत ही सारे अलग-अलग डिफरेंट टाइप ऑफ एडलविसेस है और सबके ऊपर अच्छे से नेमिंग कन्वेंशन और इंफॉर्मेशन दी गई है कि वो कैसे है और उसका अपना क्या सिग्निफिकेंस है, जो कि बहुत ही अच्छे से समझाया गया है। और यहाँ पे जो फ्लावर गार्डन है वो तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और अगर उसके पीछे आप देखोगे तो पूरे स्विस आल्प्स दिखते हैं और इतना ज़्यादा सुंदर व्यू क्रिएट होता है। तो मैं डेफिनेटली बोलूँगी कि अगर आप ये जगह विज़िट कर रहे हैं तो फ्लावर ट्रेल को देखना बिल्कुल ही ना भूलें। आगे बढ़ते हैं हमारी यूजुअल इन्फॉर्मेशन के साथ कि ये जगह पे कैसे पहुँचे और इस जगह पे पहुँचने के लिए क्या कॉस्टिंग रहेगा ट्रिप का और सब चीज़ें। तो फिर ये जगह पे पहुँचने के लिए सबसे पहले आप कहीं से भी अगर रुके हैं वहाँ से आपको इंटरलेकन पहुँचना पड़ेगा। इंटरलेकन से आप विंडर्सविल पहुँच सकते हैं और विंडर्सविल से जैसे मैंने ट्रेन बताया था वो ट्रेन आपको शिनिक प्लेटे तक ले जाएगा। ये ट्रेन का कॉस्ट अभी थर्टी टू सी एच एफ है। अगर आपके पास हाफ फेयर ट्रैवल कार्ड है तो ये आपको सिक्सटीन सी एच एफ में मिल जाएगा। और अगर आप टॉप ऑफ यूरोप पास ले सकते हैं या फिर Jungfrau पास ले रहे हैं तो फिर वो जो थ्री डे या फिर जितने भी दिन का आप पास ले रहे हैं ये उसमें इंक्लूडेड रहता है और आपको कुछ भी एडिशनल पे करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इन सब के बाहर अगर पूरा दिन एक्सकर्शन करना चाहते हैं और पूरा दिन आप घूम रहे हैं तो आप सेवेंटी फाइव सी एच एफ का with half fare travel card day pass खरीद सकते हैं, जिसमें आप स्विट्ज़रलैंड में कहीं भी घूम सकते हैं। तो आप इसके साथ कुछ और भी क्लब कर सकते हैं।
अब बात करते हैं कि अगर आप इस पूरे ट्रिप को किसी और ट्रिप के साथ क्लब करना चाहें तो आप इसे कौन सी प्लेसेस के साथ क्लब कर सकते हैं। तो शिनिक प्लेटे को आप इंटरलेकन की कोई भी प्लेस के साथ क्लब कर सकते हैं, आप ग्रिंडलवाल्ड की कोई भी प्लेस के साथ क्लब कर सकते हैं और इसके साथ आप टॉप ऑफ यूरोप भी देख सकते हैं अगर आप मॉर्निंग में टॉप ऑफ यूरोप जाएँ और अगर आप इवनिंग में शिनिक प्लेटे जाएँ। अगर आप ग्रिंडलवाल्ड जाने का सोच रहे हैं तो आप सेम वे ग्रिंडलवाल्ड मॉर्निंग में जा सकते हैं और इवनिंग में शिनिक प्लेटे जा सकते हैं। अगर आप शिनिक प्लेटे के साथ इंटरलेकन का प्लेस कवर करेंगे तो ये आपका बहुत ही रिलैक्स ट्रिप रहेगा और आई बिलीव कि हार्डर कुल्म और शिनिक प्लेटे एक दिन में बहुत ही अच्छा ट्रिप बन सकता है। तो फिर इसी के साथ आज का ये सफ़र होता है ख़त्म। मैं मिलूँगी आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ स्टे हैप्पी। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए जितना भी हो सकता है उतना, और या प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ये बिल्कुल मुफ्त में होता है और इसके लिए आपको कुछ भी नहीं देना है। Just click on that subscribe button. Thank you, bye bye.